The word statistics have been derived from, जो स्टैटिस्टिक्स का वर्ड है वो स्टैटिस्टिक इस वर्ड से निकला है, ठीक है, जो कि लैटिन वर्ड है। The word statistic comes from Latin word, ये लैटिन का एक वर्ड है स्टेटस, उससे निकला है, ठीक है। Statistics is taken from Latin word, ठीक है, घूम फिर के वही बात बार बार। स्टैटिस्टिक्स एक ब्रांच है अप्लाइड मैथमेटिक्स की। स्टैटिस्टिक्स बैकबोन है रिसर्च की, यानी जितनी तरह की भी रिसर्च की जाती है उसमें इसके फार्मूले यूज़ किए जाते हैं, इसलिए ये उसकी बैकबोन है। बैकबोन कह लो कि मेन चीज़ उसमें स्टैटिस्टिक्स के फार्मूले होते हैं जिससे फिर कंपैरिजन किया जाता है। The word statistics you know they used in three ways. आजकल स्टैटिस्टिक्स का जो वर्ड है वो तीन तरह से यूज़ किया जाता है। स्टैटिस्टिक्स स्कॉलर्स ने, किस स्कॉलर ने सबसे पहले यूज़ किया था? गॉट एच एन वेल ने, Gott H N well. Plural sense में स्टैटिस्टिक्स का मीन है एग्रीगेट ऑफ फैक्ट्स, यानी कि हकायक का मजमुआ, ठीक है, एग्रीगेट कहते हैं मजमुए को। स्टैटिस्टिक्स आर ऑलवेज, स्टैटिस्टिक्स हमेशा क्या है? हकायक का मजमुआ। रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन प्रोवाइड, जो रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं वो हमें सेकेंडरी डाटा देती हैं, यानी वो पहले डाटा इकट्ठा करती हैं ना, वो प्राइमरी डाटा होता है, और फिर उस पर कोई ना कोई वो टेक्निक लगा के फिर हमें उसका रिजल्ट एक तरह से पेश कर रहे होते हैं, तो वो सेकेंडरी डाटा होता है। स्टैटिस्टिक्स लॉ जो हैं वो लॉन्ग रन के लिए होते हैं, क्योंकि लंबे अरसे के लिए बनाए जाते हैं, छोटे अरसे के लिए नहीं होते। जैसे अभी मरदमशुमारी की गई तो वो यानी कम अज़ कम तो दस साल के तो लिए होगी, ये नहीं कि दो तीन महीने के लिए, तो ये लॉन्ग रन के लिए लॉज बनते हैं। ब्रांच स्टैटिस्टिक्स की जो डील करती है collecting, presentation and analysis of data, जिसमें हम डाटा को कलेक्ट करते हैं, प्रेजेंट करते हैं, एनालिसिस करते हैं, वो कौन सी है? डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स। मुकम्मल ग्रुप जो हमारे अंडर स्टडी होता है वो पॉपुलेशन होता है। उस पॉपुलेशन में जो हम एक पार्ट लेते हैं स्टडी के लिए वो सैंपल होता है। रिप्रेजेंटेटिव पार्ट ऑफ पॉपुलेशन फिर सैंपल ही होता है, ठीक है। पाई क्या है? कांस्टेंट है, जिसकी वैल्यू 3.14 या बाईस बटा सात होती है। Constant can assume one value, क्योंकि ये चेंज नहीं होती, कांस्टेंट जो होती है। तो जो वैल्यू चेंज हो सकती है एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट में वो वेरिएबल होती है। वेरिएबल ऐसी वैल्यू जो चेंज हो सकती हैं, और कांस्टेंट वो चेंज नहीं होते। एक्सपोनेंट वैसे पावर को कहते हैं, कोएफिशिएंट जो वेरिएबल के साथ दिया गया हो। A collection of same element of some elements from a group, एक ग्रुप में से जब हम कुछ एलिमेंट्स को सिलेक्ट करेंगे वो एक सैंपल होता है हमारे पास। म्यू क्या है, एक पैरामीटर है, इसी तरह सिग्मा पाई वगैरह भी पैरामीटर्स होते हैं। Population census is conducted through, population या मरदमशुमारी हम कंप्लीट एनुमरेशन के ज़रिए यानी इकट्ठा करते हैं। एनुमरेशन वगैरह यानी मुकम्मल उसका आ, आपको पता ही ना, अभी जैसे मरदमशुमारी हुई है फ्रेश फ्रेश ही 2023 में, तो बाकायदा वो आए थे, हर चीज़ उनके पास फॉर्म थे, हर चीज़ उन्होंने फिल करके लेके गई। Statistics must be comparable, statistics को हम हमेशा कंपेयर करके बताते हैं, पीछे ये था अब ये है। Data in the census report, जो मरदमशुमारी की रिपोर्ट में डाटा होता है आर वो क्या होते हैं, वो ये दो दे दिए, वो असल में प्राइमरी डाटा होता है, तो बाद में जब वो उस पर कोई टेक्निक वगैरह अप्लाई करेंगे तो वो सेकेंडरी हो जाएगा। फिर हाइट ऑफ स्टूडेंट, एक क्लास में जो स्टूडेंट की हाइट है वो कंटिन्यूस डाटा होती है क्योंकि पॉइंट्स में ली जा सकती है जी, 5.6 है, 3.2 है। डिस्क्रीट कौन सी होती है जिसमें पॉइंट ना हो, जैसे क्लास में कितने लड़के हैं जी, पाँच हैं या दस हैं, ये नहीं कहेंगे 3.2 लड़के हैं, ठीक है, वो डिस्क्रीट होता है। क्वालिटेटिव वेरिएबल, ये वैसे आपकी मालूमात के लिए बता रहा हूँ। क्वालिटेटिव जिसमें क्वालिटीज़ हों, जैसे हाइट है किसी की, रंग है वगैरह। Quantity measure is calculated from sample data, जब क्वांटिटेटिव मेजर लिया जाएगा, क्वांटिटीज़ में हम वैल्यू देंगे डाटा की, तो वो एक स्टैटिस्टिक कहलाती है। Which of the following the example of discrete variable, discrete variable में से कौन सा है? नंबर ऑफ डेज इन आ, क्योंकि नंबर ऑफ डेज कितने हो सकते हैं, दो तीन चार, ऐसे नहीं होते जी थ्री पॉइंट फाइव डेज हैं एक वीक में, ऐसे नहीं होता। हाइट पॉइंट्स में ली जा सकती है, शू साइज़ भी पॉइंट में आ सकता है, तो ये दोनों कॉन्टीन्यूस हैं, तो ये अकेला ही क्या है यहाँ पर डिस्क्रीट वेरिएबल है। Qualitative variable is called, quality जो है उसको हम एट्रीब्यूट भी कहते हैं, और ठीक है एट्रीब्यूट कह लें क्वालिटेटिव जो होते हैं। मेजरमेंट्स यूजली प्रोवाइड, जो मेजरमेंट्स होती हैं वो हमें कंटिन्यूस डाटा प्रोवाइड करती हैं। A variable which can take any value between two numbers, वो कंटिन्यूस वेरिएबल होता है क्योंकि वो पॉइंट्स में भी वैल्यू ले सकता है, तो मतलब दो पॉइंट्स के दरमियान वैल्यू ले सकते हैं। Parameter are related to, parameter population से रिलेटेड होते हैं। वेटेड ऑफ होल अर्थ, मुकम्मल ज़मीन का जो वेट है वो क्या है, एक कांस्टेंट वैल्यू है, three point six point six seven three ten की पावर माइनस इलेवन शायद होती है। सेकेंडरी डाटा कलेक्ट हम कर सकते हैं ऑफिस सोर्स से। कलर्स ऑफ फ्लावर, जो फ्लावर के कलर हैं वो क्वालिटी को ज़ाहिर करते हैं, तो क्वालिटेटिव वेरिएबल है। A value which does not change, एक वैल्यू जो चेंज नहीं होती वो आपको पता है कांस्टेंट होती है, हमने पहले भी पढ़ा है इसी में। A variable that can assume any value within a range, variable जो एक रेंज के अंदर वैल्यूज़ ले सकता है वो कंटिन्यूस वेरिएबल होता है। सैंपल मीन एक्स बार, ये क्या है, एक एक्स बार एक पैरामीटर है, ठीक है। नो, ये तो वैल्यू निकाल देगा स्टैटिस, ठीक है, क्योंकि वो होता है म्यू होता है, पाई होता है, सिग्मा, ठीक है। तो ये क्या है, एक statistics. The population, the purpose of sample is to draw inference. Inference का मतलब रिजल्ट, सैंपल के रिजल्ट निकालने का मकसद क्या होता है हमारे पास। The purpose of sample is to draw inference about sample. Sample से रिजल्ट निकालने का मतलब क्या होता है कि हमने कोई नतीजा निकालना है उस सैंपल के बारे में। अब मेजरेबल क्वांटिटी, एक क्वांटिटी जो पैमाइश की जा सके वो हमारे पास क्या होती है, ऑल ऑफ these, continuous भी हो सकती है, डिस्क्रीट भी, क्वालिटेटिव भी, सारा कुछ हो सकती है, ठीक है। Numeric value calculated from population से जो न्यूमेरिक वैल्यू निकालते हैं वो क्या होती है, एक कांस्टेंट होती है, ठीक है। Number of accident, accidents number के वो कितने डिस्क्रीट डाटा होता है, पाँच हैं, छः हैं, सात हैं। नंबर ऑफ चेयर, एक क्लास में जो चेयर्स हैं वो भी क्या होती हैं, आ, भी कांस्टेंट ही होती है ना। चेयर्स कितनी हैं जी, दस हैं, बीस हैं, तीस हैं। Life time of TV tube वो क्या है, एक कंटिन्यूस है, ठीक है, थ्री पॉइंट फाइव भी हो सकती हैं, सिक्स ऐसे, ठीक है। डाटा क्लासीफाई बाय एट्रीब्यूट्स, वो डाटा जो खसूसियात की बिना पर लिया जाए वो क्या होता है, qualitative data. A single numerical, एक जो अकेला फैक्ट होगा वो होता है डेटम, और ज़्यादा होंगे तो डाटा हो जाएगा। रजिस्टरिंग अ मैरिज बाय निकाह रजिस्ट्रार, ये क्या होता है, प्राइमरी डाटा होता है जो हम अपना निकाह नामा रजिस्टर करवाते हैं। पर्सनल पर्सनल इन्वेस्टिगेशन, एक बंदे से जाके उसकी बुनियादी मालूमात लेंगे तो वो क्या होगा, एक प्राइमरी डाटा होगा। इन्वेस्टिगेशन थ्रू क्वेश्चनरीज, ठीक है, एक पेपर होता है, आपका नाम क्या है, वालिद का नाम क्या है, आपकी ज़ात क्या है, आपकी एज क्या है, आपकी एजुकेशन क्या है, क्वेश्चनेयर्स के ज़रिए जो डाटा इकट्ठा करेंगे वो भी क्या होगा, प्राइमरी डाटा होगा।
Questionnaire method is used to collecting, questionnaire का मेथड प्राइमरी डाटा कलेक्ट करने के लिए होता है। Blood colour of a student, वो क्या है, एक एट्रीब्यूट है, खसूसियत है। The data which have undergone any treatment previously, ऐसा डाटा जिस पे कोई ना कोई ट्रीटमेंट लग सका है, फार्मूला लग चुका है, वो प्राइमरी से क्या बन गया, secondary data. Weight of student, एक क्लास में स्टूडेंट का वेट क्या है, कंटिन्यूस डाटा है, क्योंकि पॉइंट में हो सकती है वैल्यू। एक इंडिविजुअल से जो हम डाटा इकट्ठा करेंगे वो प्राइमरी डाटा होता है। प्राइमरी डाटा के सोर्सेज क्या हो सकते हैं, सर्वे, ठीक है, सर्वे किया जाएगा उसमें। The data which have not undergo any statistical treatment, ऐसा डेटा जिस पे अभी कोई भी टेक्निक नहीं लगाई गई वो प्राइमरी होगा। Group data is also called, group data को हम सेकेंडरी डाटा भी कहते हैं। Printed data are always, printed data जो है वो हमेशा सेकेंडरी डाटा होता है, क्योंकि वो ले लिया गया है ना किसी से। Information recorded in original form में जो डाटा होता है वो रॉ डाटा होता है हमारे पास। The data obtained from college record, college record से जो डाटा आएगा वो प्राइमरी डाटा होगा, वो पता चल जाएगा ना कितने बॉयज़ हैं, कितनी गर्ल्स हैं, किस क्लास के हैं, थोड़ा बहुत उस पर लग चुके हैं methods. Data which is not fresh, data जो फ्रेश ना हो इन इट्स करैक्टरिस्टिक्स, अपनी खसूसियात में, वो क्या होता है, primary data. Milk produced by cow is an example of continuous data, क्योंकि मिल्क 2.5 लीटर, 3.6 लीटर इतना हो सकता है। Number of vowel in each word of this book, number of vowel इस बुक में वो क्या है हमारे पास, डिस्क्रीट डाटा, क्योंकि नंबर, नंबर से पता चल रहा है ना, नंबर होंगे, पॉइंट नहीं होंगे। Flowers on a tree, discrete data. Statistics which is not measured, statistics which is not measurable, जो हम पैमाइश जिसकी ना कर सकें वो क्या होता है, एक कुछ भी नहीं है, क्योंकि बाकी एट्रीब्यूट सारा कुछ हम पैमाइश कर सकते हैं। डाटा ऑब्टेन्ड फ्रॉम न्यूज़पेपर से जो डाटा हम लेते हैं वो सेकेंडरी डाटा होता है। Number of weeks in a month discrete data होता है। Issuing a national identity card वो क्या होता है, रजिस्ट्रेशन है। The data publish by economic survey of Pakistan वो सेकेंडरी डाटा होता है, जो इकोनॉमिक सर्वे इशू करता है कि इस वक्त मुल्क की क्या सूरत हाल है वगैरह वगैरह वगैरह। The data which has already been collected by some, ऐसा डाटा जो पहले किसी ने कलेक्ट कर लिया है तो वो क्या होगा हमारा सेकेंडरी डाटा होगा, रॉ डाटा भी में भी आ सकता है वो। यूनिफॉर्म ऑफ स्टूडेंट, यूनिफॉर्म जो एक स्टूडेंट का है वो क्या है, कांस्टेंट तो वो एक पैरामीटर है, ठीक है, खसूसियत को ज़ाहिर करेगा ना। रिज़ल्ट डिक्लेयर, जो रिज़ल्ट डिक्लेयर किए जाते हैं वो सेकेंडरी डाटा होता है। डाटा ऑन पासपोर्ट, पासपोर्ट पे जो डाटा होता है वो सेकेंडरी डाटा होता है। Size of population as compare to sample, जब हम पॉपुलेशन का सैंपल से कंपेयर करें तो ज़ाहिर है पॉपुलेशन बड़ी होती है, लार्ज होती है। The data obtained by conducting survey, जो सर्वे के ज़रिए डाटा इकट्ठा किया जाए वो प्राइमरी डाटा होता है। नंबर ऑफ स्टूडेंट, क्लास में जो नंबर ऑफ स्टूडेंट होते हैं वो डिस्क्रीट वेरिएबल होता है क्योंकि वो पॉइंट में वैल्यू उसकी नहीं होती। ये सारे हो गए जी।